नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना। आज हम आपके लिए चर्चा लेकर आए हैं धनु राशि लगन के जातकों के लिए अगस्त मासिक राशिफल। आने वाला अगस्त का महीना धनु राशि लगन के जातकों के लिए कैसा रह सकता है। सबसे पहले बात करेंगे ग्रहों के गोचर के बारे में। चार्ट आपके सामने मौजूद है। आपके लग्नेश और फोर्थ भाव के स्वामी गुरु बनते हैं। इस महीने गुरु आपके फोर्थ सुख भाव में अपनी स्वराशि मीन में वक्री अवस्था में गोचर करेंगे। बात करें शनि की, आपके चार्ट में सेकंड थर्ड भाव के स्वामी होकर पूरा महीना वक्री अवस्था में आपके सेकंड भाव में अपनी स्वराशि मकर में गोचर करेंगे। बात करें मंगल की, आपके चार्ट में फिफ्थ और ट्वेल्थ भाव के स्वामी बनते हैं। महीने के शुरू में राहु के साथ ही फिफ्थ भाव में विराजमान रहेंगे, लेकिन 10 अगस्त को मंगल सिक्स्थ भाव में प्रवेश कर जाएंगे। राहु अगस्त के पूरे महीने फिफ्थ भाव में गोचर करेंगे और केतु इलेवेंथ भाव में। बात करें शुक्र की, आपके चार्ट में शुक्र जो है सिक्स और इलेवेंथ भाव के स्वामी बनते हैं और महीने के शुरू में सेवंथ भाव में ही रहेंगे। 7 अगस्त को आपके एट्थ भाव में प्रवेश कर जाएंगे। बुध आपके सेवंथ और टेंथ भाव के स्वामी बनते हैं और महीने के शुरू में आपके नाइन्थ भाग्य भाव में रहेंगे। 21 अगस्त को आपके टेंथ भाव में कर्म भाव में अपनी स्वराशि कन्या में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य की बात करें, सूर्य आपके चार्ट में नाइन्थ भाग्य भाव के स्वामी बनते हैं दोस्तों। महीने के शुरू में सूर्य आपके एट्थ भाव में गोचर करेंगे, भाग्य भाव से बारहवें भाव में, और 17 अगस्त को नाइन्थ भाग्य भाव में अपनी स्वराशि सिंह में वो प्रवेश कर जाएंगे। ये थी स्थिति ग्रहों के गोचर के बारे में। अब बात कर लेते हैं स्लो मूविंग प्लेनेट के नक्षत्रों की। तो राहु अगस्त के महीने में, पूरे महीने में शुक्र के भरणी नक्षत्र पर रहेगा। केतु पूरे महीने अगस्त के गुरु के विशाखा नक्षत्र पर, शनि जो है वो मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र पर रहेगा पूरा महीने शनि, और गुरु जो है शनि के नक्षत्र पर रहेगा। तो चलिए जानते हैं अगस्त का यह महीना धनु राशि लग्न के लोगों की हेल्थ, परिवार, प्रेम, वैवाहिक जीवन और कैरियर और या फिर फाइनेंस के दृष्टिकोण से कैसा रहने वाला है। लेकिन इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले आप सब दोस्तों से, मित्रों से एक बार फिर कहना चाहूंगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस YouTube channel पर आए और इस वीडियो को देख रहे हैं। दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए। जो भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो वैदिक एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड हो या फिर केपी या कस्पल इंटरलिंक थ्योरी के केस स्टडी, जो समय समय पर हम आप दोस्तों के लिए अपलोड करते रहते हैं, आप उन्हें मिस मत करें। इसके अलावा यदि आपकी भी कोई क्वेरी हो तो आप दिए हुए इस WhatsApp नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं। फीस दोस्तों एप्लीकेबल रहेगी। तो चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले बात करेंगे धनु राशि लग्न के जातकों की हेल्थ के बारे में।
धनु राशि लगन के सिक्स्थ भाव यानी कि रोग के भाव का स्वामी शुक्र सात अगस्त तक आपके सेवंथ भाव में गोचर करेगा। सेवंथ भाव आपके लिए मारक और बाधक भाव बनता है, जो हेल्थ के दृष्टिकोण से सही नहीं है। दस अगस्त से मंगल अपना गोचर सिक्स भाव में शुरू करेगा, जिसकी वजह से आपको नई बीमारियां परेशान कर सकती हैं। रक्त संबंधी समस्याओं से भी आप अगस्त महीने में परेशान रह सकते हैं। मंगल का सिक्स्थ भाव में स्थित होना शत्रुओं के ऊपर आपके हावी होने की तरफ इशारा करता है। ऐसे में हो सकता है आपके शत्रु इस दौरान में यदि सिर उठाएंगे तो आप मजबूती से उनका मुकाबला करेंगे। हालांकि इस वजह से आप मानसिक तौर पर परेशान रह सकते हैं। ऐसे में आपको सलाह दी जाती है आप अपने शारीरिक सेहत के साथ साथ मानसिक सेहत का भी ख्याल रखें। योग और ध्यान को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाकर आप मानसिक और शारीरिक समस्याओं से राहत पा सकते हैं। हेल्थ के दृष्टिकोण से अगस्त का महीना धनु राशि लगन के लोगों के लिए मिला जुला दोस्तों रह सकता है। बात करते हैं आपकी फैमिली लाइफ के बारे में। अगस्त महीने में आपके सेकंड भाव यानी कि कुटुंब भाव यानी कि परिवार भाव में शनि महाराज वक्री अवस्था में मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र पर रहेंगे। दस अगस्त से मंगल अपना गोचर सिक्स भाव में शुरू करने की वजह से परिवार में किसी बात को लेकर वाद विवाद होने की संभावना बन सकती है। साथ ही परिवार के सदस्यों के बीच किसी बात को लेकर झगड़ा होने की भी शंका है। हालांकि शनि अपनी स्वयं की मकर राशि में स्थित रहेगा और सूर्य जो कि नाइन्थ भाव का स्वामी है और शुक्र जो कि इलेवेंथ भाव का स्वामी है, दोनों की दृष्टि आपके सेकंड भाव पर पड़ने से इन विवादों से आप आसानी से निपट पाने में भी सफल रह सकते हैं। ग्रहों के इस गोचर को देखते हुए आपको सलाह दी जाती है, आप अपने क्रोध पर कंट्रोल रखें, धैर्य प्रेम के साथ किसी भी विवाद को खत्म करने की कोशिश करें, नहीं तो स्थिति और बिगड़ सकती है। कुल मिलाकर फैमिली लाइफ के दृष्टिकोण से भी अगस्त का महीना आपके लिए मिला जुला रह सकता है। बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ और शादीशुदा जीवन के बारे में। दस अगस्त तक आपके फिफ्थ भाव यानी कि प्रेम के भाव में राहु की मंगल के साथ मौजूदगी की वजह से आपकी लव लाइफ में कुछ विवाद हो सकते हैं। आपको सलाह दी जाती है ऐसी स्थिति में आप दोनों एक दूसरे के ऊपर अपना विश्वास कम ना होने दें, क्योंकि विश्वास ही किसी भी रिश्ते की जो है आधार होता है, नींव होती है। इसके अलावा फिफ्थ भाव में गोचर करते हुए राहु शुक्र के भरणी नक्षत्र पर रहेगा। शुक्र सात अगस्त तक आपके सेवंथ भाव में और उसके बाद एट्थ भाव में गोचर शुरू करेगा, जिसकी वजह से लव लाइफ एक बार फिर से अच्छी हो जाएगी। इस दौरान आप एक दूसरे के साथ यादगार समय स्पेंड करने में कामयाब रहेंगे। धनु राशि लगन के कुछ लोग इस दौरान अपनी खुद की मर्जी से सीक्रेट रिलेशनशिप में भी जा सकते हैं। वहीं शादीशुदा जीवन की बात करें, सेवंथ भाव के स्वामी शुक्र का सात अगस्त से गोचर आपके एट्थ भाव में होने से आपके अपने जीवन साथी के साथ मतभेद खड़े हो सकते हैं।
साथ ही किसी पारिवारिक विवाद की वजह से आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए गलतफहमी भी पैदा हो सकती है। ऐसे में आपको सलाह दी जाती है, कोई भी मतभेद खड़ा होने पर बजाय गुस्सा होने के आप शांति और धैर्य के साथ अपने जीवन साथी की बातों को सुनें और समझने का प्रयास करें। कुल मिलाकर लव लाइफ, शादीशुदा जीवन के दृष्टिकोण से भी अगस्त का महीना धनु राशि लगन के जातकों के लिए मिले जुले परिणाम दे सकता है। बात करें शिक्षा की, फिफ्थ भाव में राहु और राहु का शुक्र के नक्षत्र पर गोचर करने की वजह से स्टूडेंट का अगस्त महीने में स्टडी में मन नहीं लगेगा। इस दौरान आपको अच्छे परिणाम प्राप्त करने हो तो जरूरत से अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। बात करते हैं आपके कैरियर की। अगस्त महीने में आपके टेंथ भाव यानी कि कर्म भाव पर लग्नेश गुरु की दृष्टि रहेगी। टेंथ भाव का स्वामी बुध 21 अगस्त तक आपके नाइन्थ भाव यानी कि भाग्य भाव में स्थित रहेगा, जिसकी वजह से इस महीने आपको कैरियर के क्षेत्र में भाग्य का साथ मिल सकता है। सतारह अगस्त को सूर्य नाइन्थ भाव में अपनी स्वराशि सिंह में बुध से मिलकर बुध आदित्य योग का निर्माण करेगा, जिसकी वजह से आपको कैरियर में बेहतरीन अवसर प्राप्त हो सकते हैं। 21 अगस्त को टेंथ भाव का स्वामी बुध टेंथ भाव में अपनी ही स्वराशि कन्या में प्रवेश करेगा। लग्नेश गुरु की दृष्टि में रहने से धनु राशि लगन के वे लोग जो किसी नौकरी की तलाश में, उनकी यह तलाश पूरी हो सकती है। वहीं वे लोग जो नौकरी पेशा हैं, उनकी इस दौरान प्रमोशन होने की पूरी संभावना है। व्यापारी पेशा लोगों के लिए भी बुध की यह गोचरीय स्थिति काफी अनुकूल रहने वाली है, जिससे आपको आर्थिक लाभ हो सकता है। कुल मिलाकर कैरियर के दृष्टिकोण से कह सकते हैं कि धनु राशि लगन के जो जातक हैं, अगस्त का महीना आपके लिए अच्छा रहेगा। बात करें आपके आर्थिक पक्ष की, अगस्त महीने में आपके सेकंड धन भाव के स्वामी सेकंड भाव अपनी मकर राशि में वक्री अवस्था में रहते हुए मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र पर रहेंगे। मंगल 10 अगस्त तक फिफ्थ भाव में राहु के साथ अंगारक योग में रहने के कारण धनु राशि लगन के लोगों को 10 अगस्त तक आर्थिक स्तर पर चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि 7 अगस्त से शुक्र की दृष्टि आपके सेकंड धन भाव पर पड़ेगी, जिसकी वजह से आपको आर्थिक तौर पर पॉजिटिव परिणाम प्राप्त होने की संभावना है। इस दौरान आपको, क्योंकि एट्थ भाव में रहेगा, अचानक ही कहीं से धन प्राप्त हो सकता है, जिसकी वजह से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आ सकता है। साथ ही इस बात की भी संभावना है कि लंबे समय से लटका हुआ, अटका हुआ, जो भी फंसा हुआ धन है, आपको इस महीने प्राप्त हो सकता है। वहीं पैतृक संपत्ति से भी आर्थिक लाभ के योग बन रहे हैं, जो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करेगा।
21 अगस्त को टेंथ भाव का स्वामी बुध अपनी सब राशि कन्या जो कि टेंथ भाव में पड़ती है वहां प्रवेश करते ही मंगल शनि के त्रिकोण में आ जाएगा और लग्नेश गुरु से दृष्ट होने से नौकरी पेशा और व्यापारी पेशा लोगों के जीवन सत्र में इजाफा होगा, वृद्धि होगी। व्यापारी पेशा लोग व्यापार से आर्थिक लाभ कमाने में कामयाब रहेंगे और वहीं नौकरी पेशा लोगों की सैलरी में इजाफा हो सकता है, जिसके आपका जो आर्थिक सत्र है वो मजबूत हो सकता है, उसको बल मिल सकता है। कुल मिलाकर आर्थिक दृष्टिकोण से अगस्त का महीना धनु राशि लगन के जातकों के लिए शुभ परिणाम देने वाला सिद्ध हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी जानकारी धनु राशि लगन के जातकों के लिए अगस्त मासिक राशिफल की। जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स खुला है, आप अपने विचार वहां रख सकते हैं। और जल्द ही मिलते हैं एक और नई जानकारी को लेकर, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।